अस्सालाम अलेकम रहमतुल्लाह हिंदूत्वा क्या है? ये जानने की बहुत सालों से हम सब की कोशिश थी हिंदूत्वा के ओपर मैंने किताबे देखने की कोशिश की उसको आइडियोलोजी को जानने की कोशिश की RSS BJP वालों के इंटर्व्यूस को देखा और सुना और पढ़ा लेकिन सहीं आइडिया नहीं खड़ रहा था अब चार साल से BJP के रूल के बाद RSS की सपोर्ट के साथ BJP का जो रूल चल रहा है इंडिया में अब समझ में आया हिंदूत्वा क्या है? दूसरे मजब के लोगों की अबादत गाहों को तोड़ना मस्जिदों को तोड़ना चर्चेस को नुखसान पहुचाना ये हिंदूत्वा है मासुमों को रोड़ पर गावरक्षक आतंगवादियों को भीजा के खतल करवाना ये हिंदूत्वा है फसाद में जो आतंकी फसाद में मासुमों को मारते हैं उनके इस्दती लुटती है उनके केसेस को वापस ले लेना ये हिंदूत्वा है अमीरों को खुब फाइदा पहुचा के बिलियर्स ओफ डॉलर्स उनके अकाउंट में पहुचाना ये हिंदुत्वा है गरीबों को 300 रुपे की ग्याए 700 रुपे में देना 40 रुपे किलो की दाल 200 रुपे किलो से देना 60 रुपे का पेट्रोल 80 रुपे से देना ये हिंदुत्वा है किसानों को खुदकशी पे मजबूर करके मार डालना उनको अपना गाय पैल बेचने नहीं देना भुकमरी से मरते रहते मरते वे छोड़ देना ये हिंदुत्वा है हज़ारो करोड लेके बिसनसमेन बाहर भाग गए तो खामुश बैठ जाना ये हिंदुत्वा है ये हिंदुत्वा की शकल अब नजर आ रही है और ये हिंदुत्वा एक दिन देश को देश्वासियों को बरबाद कर देगा आईए एक इश्वर माली गौड अल्लाह की तरव उसी की अबादत और उसके आखिर नभी मुहम्मद स्लाह सलम की सुनत और इतात की तरव तब जाकर देश भी बचेगा देश्वासि भी बचेंगे अस्सलाम अलेकुम